Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
विश्व स्वास्थ्य संगठन की सोमवार से वार्षिक बैठक शुरू हो गई है और अब इस बैठक में कोरोना वायरस की महामारी का मुद्दा छाना स्वाभाविक है, क्योंकि कोरोना वायरस को लेकर दुनिया भर के कई देश चीन की भूमिका को संदिग्ध मान रहे हैं। वहीं कोरोना वायरस की महामारी और चीन की भूमिका को लेकर भारत अब तक चुप था, लेकिन ये चुप्पी अब टूटती हुई दिखाई दे रही है। केंद्रीय परिवहन और सड़क निर्माण मंत्री नितिन गडकरी का एक बयान आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि यह वायरस प्राकृतिक नहीं है और इसे लैब में तैयार किया गया है। नितिन गडकरी ने यह बयान दिया तो ऐसा लग रहा था कि यह उनकी निजी राय होगी और भारत सरकार उनसे सहमत नहीं होगी, लेकिन WHO की बैठक के लिए ड्राफ्ट प्रस्ताव के अनुसार भारत ने उस जांच का समर्थन किया है जिसमें पता करना है कि कोरोना वायरस जानवरों से इंसान में कैसे आया और विश्व स्वास्थ्य संगठन की इस महामारी को लेकर भूमिका कितनी निष्पक्ष रही है। इससे पहले यूरोप और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इस तरीके की जांच की मांग उठाई गई थी। भारत ने पहली बार इस तरीके की जांच में शामिल होने के लिए औपचारिक रूप से अपनी हामी भरी है। कोरोना वायरस का संक्रमण चीन के वुहान शहर से पिछले साल दिसंबर महीने में शुरू हुआ था और अब तक इससे 3 लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मार्च में आयोजित हुए जी ट्वेंटी समिट में विश्व स्वास्थ्य संगठन में सुधार और पारदर्शिता की बात कही थी। चीन पर आरोप लगता रहा कि उसने कोरोना वायरस के संक्रमण की शुरुआत में सूचनाओं को छुपाया और पारदर्शिता नहीं बरती, इसीलिए पूरी दुनिया में यह संक्रमण फैल गया। इसे लेकर अमेरिका और चीन के बीच जमकर कहासुनी भी हुई। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने तो खुलेआम यह तक कह दिया कि कोरोना वायरस चीन की लैब में पैदा किया गया है और इसे लेकर उनके पास पर्याप्त सबूत भी हैं। वहीं दूसरी तरफ चीन ने कहा है कि वुहान में कोरोना वायरस अमेरिकी सैनिकों के जरिए आया है और इसके लिए अमेरिका जिम्मेदार है। विश्व स्वास्थ्य संगठन पर भी ट्रंप ने आरोप लगाया है कि वो चीन परस्त है। इसे लेकर ट्रंप ने WHO का फंड भी रोकने की घोषणा कर दी थी। ट्रंप ने कहा कि अमेरिका चीन से कई गुना ज्यादा फंड देता है, लेकिन विश्व स्वास्थ्य संगठन चीन का बचाव कर रहा है। कोरोना वायरस महामारी की जांच का बासठवां देशों, बासठ देशों ने समर्थन किया है, जिसमें भारत के साथ-साथ बांग्लादेश, कनाडा, रूस, इंडोनेशिया, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूके और जापान भी शामिल है। हालांकि WHO के प्रस्ताव में चीन या वुहान का जिक्र नहीं है, लेकिन यह कहा गया है कि WHO इस बात की जांच करे कि वायरस कहां से पैदा हुआ और जानवर में इंसान में आखिरकार कैसे आया। 7 पन्नों के प्रस्ताव में WHO की भूमिका भी जांच की बात कही जा रही है। कहा जा रहा है कि यह प्रस्ताव चीन के खिलाफ है और उसे अब इस पर जवाब देना होगा। इसके साथ ही अब कोरोना महामारी की उत्पत्ति को लेकर अंतर्राष्ट्रीय जांच को समर्थन मिलने से चीन को अपनी छवि को नुकसान पहुंचाने का भी बहुत बड़ा डर है और चीनी मीडिया में भी इस प्रस्ताव को लेकर खूब चर्चा है। चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि कोरोना वायरस महामारी के फैलने की जांच निष्पक्ष होनी चाहिए। अखबार का कहना है कि जांच राजनीतिक ना होकर वैज्ञानिक और पारदर्शी होनी चाहिए।
ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि चीन किसी भी वैज्ञानिक जांच को लेकर विरोध नहीं कर रहा है, लेकिन अमेरिकी एजेंडे के हिसाब से जांच का विरोध करता है। जो देश अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के प्रोपेगेंडा में उसके साथ दे रहे हैं, उनकी चीन के प्रति राजनीतिक मंशा साफ तौर पर जाहिर हो जाती है। लेकिन एक सवाल यह भी उठता है कि क्या भारत ने इस जांच का समर्थन कर चीन को नाराज कर दिया है? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ऐसी नाराजगी पहले से ही झेल रहा है। ऑस्ट्रेलिया को चीन ने धमकी दी है कि वो वहां से जौ और बीफ का आयात बंद करने जा रहा है। और अब ऑस्ट्रेलिया के लिए चिंता की बात है क्योंकि उसके जौ और बीफ का चीन ही सबसे बड़ा खरीदार है। लेकिन यहां यह समझना भी बहुत जरूरी है कि भारत के साथ ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल भारत और चीन के बीच कारोबारी साझेदारी में नुकसान भारत का है, लेकिन दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार में घाटा भारत का है क्योंकि भारत निर्यात की तुलना में चीन से आयात ज्यादा करता है। ट्रंप भी इसी आधार पर चीन के साथ ट्रेड वॉर, ट्रेड वार छेड़ रखा है। ट्रंप का कहना है कि वो चीन से हर तरीके के संबंध तोड़ सकते हैं। राष्ट्रपति ट्रंप ने तर्क दिया था कि अगर वो चीन से हर तरीके का संबंध खत्म करते हैं तो इससे अमेरिका को हर साल 500 अरब डॉलर का फायदा होगा, क्योंकि अमेरिका सालाना इतनी ही रकम का सामान चीन से खरीदता है। भारत ने इससे पहले भी चीन के खिलाफ एक कदम उठाया था। पिछले महीने ही भारत ने चीन से होने वाले निवेश के ऑटोमेटिक रूट को, रूट को बंद कर दिया था। और अब कोई भी चीनी निवेश आने से पहले भारत सरकार की मंजूरी बहुत जरूरी है, क्योंकि भारत में यह डर बन गया था कि कोरोना वायरस की महामारी में भारतीय कंपनियों का कारोबार ठप पड़ा है और इसका फायदा उठाकर चीन सस्ते में कहीं भारतीय कंपनियों को टेक ओवर ना कर ले और भारत में अपनी आर्थिक जड़ें ना जमा ले। लेकिन अब इसी तरीके की मांग यूरोप में भी चीन के खिलाफ उठ रही है। जर्मनी ने भी भारत की तरह से चीन, चीन से आने वाले निवेश के लिए नियम कड़े कर दिए हैं। उन वहीं दूसरी ओर भारत के इस कदम को चीन ने एक तरफा और विश्व व्यापार संगठन के नियमों के खिलाफ बताकर अपनी कड़ी नाराजगी व्यक्त की है।